हमारे चीफ सेकेटरी डॉक्तर एसे संदू जी, श्री मिनाथ्षी सुंद्रम, सेकेटरी श्री बिने संकर पांडे जी, रोहित निना, एम अन्य, आए वे सभी हमारे स्वयोगी गण और आज इस ग्लोबल इंवेस्टर सम्मीक में हमारे आवंतों पर यहां पर आए हुए सभी इंडिस्टी के लीडर्स, मैं जिनका नाम यहां से संबोधित नहीं कर पा रहा हूँ, ऐसे सभी हमारे इंवेस्टर्स, हुपस्तित जन समूँ और हमारे पत्रकार मत्रो एम छायकार बंदो मैं सबसे पहले तो आज आप सब की आज यह जो आर्थिक राजधानी मिंड़ में हम सब लोग आपके बीच में आए और जहां यह आर्थिक राजधानी है पुरे भारत का दिल है वहीं आप सब के बीच में हम भारत की दिन्या की आज्यात्मिक राजधानी उत्राखन से आप सब के बीच में आए और आप सब लोग इतनी बड़ी संखेम आए अप कि अपने दिल की घहराएं से आप सब करता हूं सब का अबीममन करता हूं कि बड़ी संखेमा आकर आप सब लोगों में हमारा या मिस्चित रूप से इत्साब अदाने का करूं किया है और जब हम मंभल की बात करते हैं तो मिस्चित रूप से खुलाबा के बस्त बजारों से लेकर बांदरा की गगंचिंदी इमार्तों तक लोकाई ट्रोनों की भीड़ भाड शिद्धी बनायक मंदिर ऐसे मिनने वाली सांती और मंदर की जो आधनिक्ता है वहीं उत्राखंड का जो संस्कृति है वो जब आपस में मिलते हैं तो बड़ा ही अनुथा संदम बनता है मुझे बताते हुए खुसी भी आप सब जानते हैं कि मुंबई के बहुत सारे लोग मुंबई महराष्ट आसपास के लोग बड़ी संख्या में उत्राखंड उनका लगातार आना जाना रहता है कल जब हम जिस प्लेन से हाँ इस प्लाइट माई उसमें में बेगरागा जाना उध्योग सभी संचालिप करते हैं जो हमारे आपर एक बड़ा सिपकुल जैसा अवी रूहित मेना जब यहां से प्रजेंटेशन कर रहे थे तो रूहित मेना ने बताया है कि बहुत सारे लोगों के मन में संका होई कि उत्राखंड में जो लोग महीं गए सोनिया जी आप औाझालिवद पहले जाते रहते हैं और यहां पर कामी करते हैं तो आपको नहीं प्रवेर जिनको पता मियें जैसे आपको बहुत सारी बाते बता नहीं थी आप रहे थे कि व इतना संदर वह तो। इतनी चीजेव इतनी संभालना है तो भहत लोगत लोगता है ग्टें जमीन नहीं होगी उत्रागं तो एक हिल स्टेट है लेकिन मैं आपको बताओं कि 15,000 एकर लैंड पर अल्रेडी पहले से इंडस्टी लगी हुई है और इससे कहीं जादा हुई हमारे या सम्मावना है और 6-7,000 एकर जमीन हमने अल्रेडी वहां पर तयार की हुई है एक बड़ और साथ में जो हमने पालिसीज बनाई है सारी पालिसीज आप सब लोगों के लिए जो सरल हो आसानी हो जिसमें काम करने में किसी प्रकार की कोई प्रहसानी नहों कोई मुस्किल ना आए उसके भी सारे गास्ते हमने निकाले हैं भाईयो बहनो इसलिए मैं आज आप सब के ब कि यहां इतनी अटना झल नहीं है कमे सो आप कोட कर जब बचल कोई दी हमारे झाल में के एक प्रज्ज का में है कि टीसे वोत देने का मर कि करता है मेरा मान्या है कि महाराष्ट बिसेश कर मिंड़ी और उत्राखंग दोनों एक पुफरे के पूरक है जहां ये महाराष्ट ये धरकन की तरह है धरकन है एक देश का दिमाग चलाता है एक देश का दिमाग चलाता है और एक देश का दिल धरकाता है इसलिए यहां के लोगों को बिसेश कर से एक जुडाओ के नाते अधिकार के नाते भी आप सब के बीच में आये हैं और हमारे प्रदान मुंत्री जीन ने जो देश के अंदर एक हमारी अर्थ बहुस्ता दो हजा है उसी के तहब उत्राखंग राज्यवी उसमें अपना युगदान दे उस एकोनोमी को बढ़ाने के लिए और साथ में उत्राखंग राज्यवी जहां पर अपार सम्माना हैं अभी में पिछले गलेंड गया था वहां पर लंडन में आबु रंदन में बर्मिंगम में और कृचस अरे इसपानों पर जाकर वहां के लोगों से मिला था उसके वार अबु धादी और अश्यवी आप रोड्सों के माद्यंसे अन्ने माद्यंसे बगतियत रूप से भी जहां लोगों से मेले चर्चा करी तो मैंने देखा कि सभी लोगों ने का है कि उत्रा खंग में आ यह लिप्ट चल रहे थी लिप्ट में भी हावा की आवा जारी दिए जब चल रही थी तो लेकिन नहीं जैसे वह बढ़ आया उन्होंने वाटर फॉंटेन और वह वह उना था दो तिन मिनट का सो उसके बाद भार आए तो अंदर दो अच्छा लग रहा था और बड़ा अच् अजो लगता है शाथ 10 मिनट मैं को इंतवार करना पड़ा दस मिनिट में कार आँ सार देस्ट में जबासीने से तर्बतर होगए लेकिन उत्राखंच में अच्छाव उत्रा चंड मां अभाएंगे ऊत्रा बाग लगांगए उत्रा खंड में होटल बनाइंगे उत्रा खंड तो बाहर जितना तंप्रेचर अंदर जितना हो रहा हो बाहर उससे बहुत कम हो रहा हो आपको बहा है तो अंतर है दोनों चीजों में एक वहां पर मैं मेट और यहां पर सब कुछ ही अपने हाथ से बनाना है बाकि सारा का सारा गौड मेट तो सब कुछ जो है भागवान का बनाया हुआ है तो ऐसा इस्तान है उत्राखन इसलिए आप सब लोगों से अमलोग आमन्तित करने के लिए और मैंने जब से उत्राखन गाज्य के मुखे मुंटरी के रूप में काम करना सुरू किया तो यह सोनिया जी जानती है हम हमने लगातार सबसे को मनी किसन किया लगातार संबात किया लगातार बाते करी और इंड़स्टी समू के लोगों ने इन्वेस्टर में जिस प्रकार की हम से पॉलिस्यों की अपेच्छा करी उस प्रकार की पॉलिसीज को हमने बनाया उसी का परेणाम और जब हम आपके यह तरहीं में प्रवादेज कामा दिए हैं यह इंस्टि को चलाने के लिए कि सिभी कामों को इंडस्टी को चलाने के लिए इन्वेस्टर के लिए किसी इंप लिए हुएं । बहुत सारे फील्डों कि हम बात कर रहे हैं सबी के अंप अनुकूल गला तब आम आपके वाइए हम आपने अपको बहरे बनाया है क्योंकि हम जानते हैं कि वे इन्वेस्टब है कोई इनलश्की लगाने वो बापार करने वाले वो डापार करने वही जाते हैं जहां वो सुरक्षी इस्तान देखते हैं फ्यूचर देखते हैं और मैं अपने हमारे चीफ सेकरेटी साहब बैठे हैं और लूब बैठे हैं मैं सबसे बात कहता हूं कि जो भी इन्वेस्टमेंट करने आएगा जो करते हैं देश दुनिया के अने को इस तानों पर करते हैं लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अपने पूरे जिवन की कमाई को एक बार इंवेस्टमेंट करेंगे एक बार करेंगे तो वह अपना फ्यूचर भी देखेंगे अपनी सुरक्ष्या भी देखेंगे और आने यह देखेंगे कि यहां पर बैतार किस प्रकार से चल सकता है तो हमको उसको अपने सोच में रखकर क्यों हमारा उद्देश यह नहीं कि आप आईए आप आजाईए और आकर फच जाईए आप आईए और हम भी आपको साथ आप हमारे राज्य में काम परेंगे तो एताय मान जो आपके इंड़स्टी को आगे बढाने के लिए इंड़स्टी को सुरक्षा देने के लिए इंड़स्टी के भुष्ष्य को सुरक्षित करने के लिए और इंड़स्टी का बिकास होता रहे इंड़स्टी चलती रहे उसके लिए सरकार भी बराबर चिंता करेगी क्यों कि यह दो कि बहुत सारे लोस आते हैं इंड़स्टी पर सुरू करते हैं कई बार लिख जाती हैं और इसलिए हमें जो उत्राखन का अभी अंतिन कोना है उस कोने तब विकास मोचे उस कोने तब लोग मोचे अभी टाटा की बात हो रही थी उन्होंने कहा है कि अब कुछ ऐसे राज्यों ढूंड रहे हैं जहां पर अभी जीटीपी कम है ऐसे बहुत सारे संभू हैं जो कि कि अभी देश तभी आगे बढ़ेगा तभी बिक्सित माना जाएगा जब पूरे देश के अंदर एक समान रूप से समावी सी रूप से बिकास हो और पूरे देश का एक साथ दिकास होगा जो चित्र पीछे छूट गए वो भी आगे आएंगे तो ऐसे भी समों काम कर रहे ह मैं उनको भी साथवबाद देना चाहता हूं और हम प्लाइन की बात करते हैं वहां तर बहुत ज्यादा माइगरेशन हुआ उत्राखंड के अंदर इन सालों में और पहने से भी ओतारा क्यों कि रोजगार के लिए लोग बाहर जाते रहे आप सब लोगों के बीच में से अशन जब आप सब के बीच मा आए हूं तो आज से पहले यह जो बहुत बढ़ी संख्या होगी है कम सब के पांडेज हम लोग साथ सब्सक्रों से नहीं बहुत कर चुका हूं भी वन तो वन करके एक करके दो करके अभी बहुत सारे लोगों से मिलना है वारे चीप से कर्टी तो मुंबई नहीं होने वाले हैं और एक लाग करोल के हमारे पास अभी तक MOU साइन हो चुके हैं और वह तो हम लोगों को लगता है कि अब आगे आएंगे कि नहीं आएंगे हम तो नहीं के साथ मोई कर रहें किसी को जबस्ती करने के आउसकता नहीं है किल फॉर्मल होने के पर काम करना आप पहले काम को समझ जिए हमन्हारे पास। और बहुत्स आरे प्रस्ता वाएं के आपको बता हूं और हम उन सभी ऋप्र गुक्रें उसका अंकलं कर रहें कि अबस्का और अड़ 앞에 लगे का यह हुआत उमन सभी को आगे अ ऐगे हमने सुन से इन सब चीजों पर ध्यान धिया है और राध्य में जो सिंगल बेंडो सिस्टम है हमने सिंगल बिंडो सिस्टम पर भी बहुत बहुरी कृप से। और उस दिसाने में यह नहीं कह रहा हूं कि अभूरी तरह से बहुत सारे लोग वहां काम करते होंगे पूरी तरह से घरातल पर उतर गया 100 परसेंट लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं हमने एक सुरुवात करी है कि उसको एबम सब्ती से उसको काम करें जिससे कि लोगों को किसी प् प्रसानियों का सामना न करना पड़े और वन स्टॉप साथ यह व्यास्ता भी हमने प्रारंब करी है साथी मुझे यह बताते हुए भी आप सब को खुशी हो रही है कि अलग अलग सेक्टर्स में जो इन्वेस्टर फ्रेंड हैं उनकी भी हमने निउत्ती की है और पांच करो रुपे से अधिक की जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे उनके लिए सिंगल पॉइंट और राज्य की और से जो तमाम प्रकार के अनोसी जित्तेहदी जो लेती हूं उन सभी को वो दिलवाने का काम निवेसकों को उपलब्त कराने का काम उनके माध्यम से होगा इसके साथ सा हमने राज्य के अंदर कुछ सेक्टरों को फोकस किया है वो सेक्टर है परेटन टूरिजम का है आयूस का बेलनेस का फूर प्रोसेसिंग का ऑटो मवाइल्स फार्मा उर्जा बेकल्टिक उर्जा सूजना यह विज्ञान प्रोजगी की साइंस एंट टेक्नोलोजी जैसे से निवेस के लिए काम क्रहिं की जिसकी आव सकता है उनने ऑन सबही प्रमल्टिज को और अवसस्थाओं को ने पूरा किया अभी हमने जो हमारे निवेसक हैं उनके लिए मजबूत नीति गाठ दांचे में उनके अनलूप जो कि जो इन्वेश्टर है उनके अंभلا इंगा योगमाई बनाई है और चार महने ellschaft사 to aparecer जो मेटिया हैं पॉलिसी फीज उनको बनाया है यह भार सवी जो को लिबरर्ल किया है कि अगर संसोधन करना पड़ा है तो उनको हमने संसोधीद भी किया है आपको प्रेजेंटेशन में बताई दिया कि उत्राखरंड में कानून ब्यौस्ता अच्छी है किसी प्रकार का कोई भाय का वातावन नहीं है सांती है और आसानी से कोई देखती वहां पर काम कर सकता है को है कि ऊष्भी तो बहुत सारी जेखर पर आप देखते होंगे लगातार यूनियं के भीच में और शर्मीकों के बीच Candice में चांक जो परवंदधर वाह हैं उनके दीच में लगातार कले सोते हैं लेकिन हमारे यह उत्राखंड में क्लेस्ट से बहुत मुद्द्ट ł Casey MP connecthol मैं पुरे देश के अंदर सबसे कम उत्रागन के अंदर है और पीश टू प्रस्परेटी के मुल मंतर के साथ हमें निदेश के हमकोल सरकार अत्याजिलिक जो बन्यादी धांचे हैं और उत्कृष्ट जो मानाओ स्रामें सांतिपून वातावन हैं पारदर्सी प्रुसरान नीतिया हैं और सबसे बड़ी बात है कि आज हिंदुस्तान के अधिका अधिक सहरों से हमारे हां देहरादून से सीधी फ्लाइट चलती है लगवग 40 के लगवग फ्लाइटे चलती है इसके साथ जो एक बड़ा हमारा सिटकुल पंतनगर में है वो पंतनगर के सिटकुल के पास हम अ सारी फॉर्मेटी जहें लगवग 800 एकल की जमीन राज्य सरकार में भारत के जो विमानन मंत्राले है उस मंत्राले को हमने हस्तांत्री करने की परकरिया कर दी है और रेल सेवा भी लगातार चल रही है और दिल्ली के बहुत नजदीक है पुरा का पुरा चेत्री जैसे अभी साइठी ने जे पुरा कर देने के सुनिया जी बता रही ती की इंदीली से सारे 3 गंटे में गहरा दुन पहुंच रहे है आने वाले समय में आपकी मात्रे वह है और आप दिल्ली से दहरादून पहुच पाएंगे हरीदवार पहुच जाएंगे प्रिसी केस पहुच जाएंगे और रामनगार, रुदरपूर यह सारा इस्थान जहां हमारा बड़ा सित्कूल है वो सारा का सारा दिल्ली के बहुत नजदीक का छितर है और हम कोशिश कर रहे हैं करने वाले समय में कि अंतरास्टी उडाने भी हमारे यहां से चले उस दिसा में भी हम काम कर रहे हैं भाई वेनो मुझे पुरा विस्वास है कि मीधी छेत्र के साथ मजबूत संबन बनाने जो हमारी साजेदारी है उसको इस्तातित करने के से हम राज्य में आर्थिक तरगत जो रोजगार के अफसर हैं उसको और मजबूत कर सकते हैं इसलिए उत्रा करने हमने उद्योगों के साथ बहतर संबन एं तालवेल बढाने के लिए हमने अपनी जो सबसे जादा प्रापनिक्ता रखी है हमने हमारी प्राइटी है कि हम निबेश को बढ़ावा दें उद्यो अबेश के शित्र में भी लोगों को दें और आप सब जानते हैं कि दे भूमी जो उत्राखंड है काई वाम लोग पैते हैं कि साभ वहां पर डेस्तिने सम कहां है फिल्म इंडस्ट्री वाले विसे मैं फिल्म इंडस्ट्री वालों के बीच में गया तो उन्होंने पूछा कि आप किया एतने डेस्टिनेशन नेस के अलावा कहां कहां डेस्टिनेशने से बोलते हैं जोरादून, हरीद्वार, रिषिकेष, चक्राटा, तर्कासी, महनिताल, मुक्तेशुर, कौसानी, मुंशारी, तो मैं उन से कहता हूं, कि आपकी नगर जिधर को जाएगी आपकी जिधर को नगर जाएगी उधर ये आपको एक नया डेस्टमिशन दिखाई देगा देखे गंगा वहां निकलती है गंगा जी निकलती है गंगा जी का उद्गम है यम्ना जी का उद्गम है तिंडर है अलगनंदा है भागी रती है स वे वे बुमे उत्राखंग से ही निकलती हैं हमारे हैं गलेशियर हैं बर्फ की चोटिया हैं परवतों की सरंखलाएं और उससे बढ़िये बात की पूरे राजजगा गार्जगा जो एरिया है वो फोरिस्ट है जिन कॉरवेट जैसा पार्क उत्राखंग में है राजाजी सबस्क्त के रirm हैं कि उसलिये ज़े दोडोग जाताि है क्राइब तर्फ गवहां पर आते ऊत्राइब देखनी भी आते हैं ताइबसस्ता छ्रिश्ट्री के गार्प हैं तो प्रेटन की दृष्ट्प से अायवस् दृष्ट्टी से बैलनेस की दृष्टी से हर दृष्टी कि अधिस्वी सदी का तिसरा दसक उत्राखन का दसक होगा उस दिसा में हम तेजी से आगे भी बढ़ रहे हैं आज मुझे यह भी बताते हुए कि इस साल आप लोगोंने देखा होगा बीच में चर्चा आई होगी कि जोसी मट में भूष कलन हो रहा है लेकिन इस बर्स की जो यात्रा हुई है अभी तक पच्पल लाग तीर्थ यात्रियों ने चार वामों के दर्सन कर ली हैं अभी 18 तारिक तक यात्रा चलनी है भी आज च्छाई तारिक हो रही है लगवादीन अभी और बच्छे हुए और पच्पल लाग रह सो गया है अब त अब लेकिन काव्टरा च्टो डल्जब शोच्पल एंगे चल रही हैं अब लाग विछ्या इन नहीं एक टो जाएंगी त हम्तर्द क्यों जाएगी तै क्या जो रोत है हमारा तो काम है ता मैंक्षा चल रहा है कि मैंने काहां कि उत्त्रा घंड मैं जन्म लेना लेकिए लुक्त कर्म कर्म यहमारे हाथ में जब आपके पास आगे सम्हावना है तो मैं आप तब सबसे अम्रोद करूंगा कि उतरा खंड जरूर अपने सम्हावनाओं को देखे कि आप आईये और जद्रा जला अटलुर को अच्छाव पर सब्सक्राब आप सर्मिंग को अधर नौ द जिने भी उनका भी उसमें मारत असन हमको मिलने वाला है तो मैं उसके लिए आपको आमनतीत करता हूं और मिझे पुरा विस्वास है कि उत्राकर बाद जी के विकास में आप सबी लोग सब आगी बनेंगे देव भूमी में अपने कर्म को आगे बढाने के लिए देव भूमी आपको आमनतीत कर रही है और इस अवसर पर मैं आप सब लोगों को यह भी विश्वास दिलाता हूं कि आपको उत्राखंड में अपने उद्रोग इस्तापिक करने में इन्वेस्ट करने में किसी की प्रकार की कोई परेसानी किसी की समस्य का सामना नहीं करना पड़ेगा झाल